जब से एस एस सी का रिजल्ट आया है ना, तब से केवल और केवल यही मैसेज आ रहे हैं कि मैं तो आत्महत्या करना चाहता हूँ, मैं तो मरना चाहता हूँ, भैया I am quitting, अब पता नहीं मेरा क्या होगा, है ना, पैरों के तले से ज़मीन खिसक गई। जब से हमने सुना है कि भैया कट ऑफ ही इतनी हाई जा रही है, अब तो हमारा निश्चित है कि भाई कुछ होना ही नहीं है। ऐसे ऐसे हालात लोगों के चल रहे हैं, इतना ज़्यादा लोग मेंटली परेशान हैं बहुत ज़्यादा, और वो अपनी फ्रस्ट्रेशन भी निकालते हैं फिर कहीं ना कहीं कहीं किसी ना किसी पर्टिकुलर पर्सन को उठा के, उसके कमेंट सेक्शन में उठा के, या कहीं ना कहीं मम्मी पापा पे निकाल लेंगे, भाई बहन पे, छोटे भाई बहन पे जिसको कोई नहीं मिलता, राह चलते छोटे बालक पे निकाल लेगा, है ना। तो बात ये है कुल मिला के कि अब किया क्या जाए। मुद्दे की बात ये है, क्यों है ये मुद्दे की बात बेहद इंपॉर्टेंट है ये उनके लिए जो फेल हो चुके हैं अभी, जिन्हें पता ही नहीं कि आगे क्या करना है। रीज़न बीइंग कि भाई एक तो कंपटीशन का लेवल तो है ही है, और वैकेंसी का कुछ अता पता ही नहीं आगे की आएगी भी या नहीं आएगी, और ना ही सीजीएल के एग्ज़ाम का पता है, ना ये पता है कि एग्ज़ाम करवाने कौन वाला है, सीईटी होने वाला है नहीं होने वाला है, या फिर वापस से टीसीएसई करवाने वाली है। तो अल्टीमेटली बच्चों को करना क्या चाहिए है, आइए आज इस सेशन में हम आपकी ही काउंसलिंग करने वाले हैं और आपको थोड़ी अपलिफ्टमेंट भी फील होगी। मैं भी बताऊंगा अपने बारे में कि मैंने क्या क्या फेलियर फेस किया अपने जीवन के अंदर और तब जाकर मैं इस मुकाम पे पहुंचा हूं। ऐसी आप भी कुछ ना कुछ बड़ा अचीव करेंगे। बस ये हमें लगता है कि हम कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो होता है ना कि ये नुकसान के पीछे भी हो सकता है कि कोई फ़ायदा भगवान ने छुपा के रखा हो। तो let's see कि क्या आपके साथ होने वाला है। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो इतनी इतनी कट ऑफ जा रही हैं, इसके पीछे कारण क्या है। जब तक हमें कारण नहीं समझ में आएंगे हम उसकी रेक्टिफिकेशन नहीं कर सकते हैं। जब तक एरर मिलेगा नहीं तब तक उसको करेक्ट नहीं किया जा सकता, सिंपल सी बात है। सबसे बड़ा कारण तो यह है कि देखिए कि जब दो हज़ार पंद्रह सोलह का टाइम था ना, उस टाइम पे क्या होता था या उससे पहले के टाइम में लोग अवेयर ही नहीं था, उनको पता ही नहीं था कि एसएससी है क्या भला। लोग, बहुत सारे लोग तो देते ही नहीं थे पेपर, ऐसा हाल था। और अगर किसी को पता भी था तो कोचिंग्स अवेलेबल नहीं थी, अच्छा स्टडी मटेरियल अवेलेबल नहीं था। और जब से जियो आया है तो तब से क्या हो गया, पहले ये टीचर जो है ना मुखर्जी नगर के अंदर आप जाते थे तो बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये से मतलब आपसे ले लेते थे और फिर आपको पढ़ाते थे। वो एक घंटे का सेशन होता था, उसके अंदर भी आप देखिए कि आधा घंटा पढ़ाई और आधा घंटा मौज मस्ती। लेकिन आज की डेट में देखिए क्या है, आज वही बैच आपको छः छः सात सात सौ रुपये में नेट पे मिल जाएंगे, यूट्यूब पे मिल जाएंगे। यानी कि इससे क्या हो गया कि बच्चों के अंदर कैपेबिलिटी धीरे धीरे इंक्रीज करती गई। ये तो एक फैक्टर है ही है, लेकिन सबसे घटिया फैक्टर जो आप आपको सुनने में अच्छा नहीं लगेगा वो ये है कि लोग क्या करते हैं, केवल और केवल अपने मजे के लिए, या फिर किसी का दिल नहीं कर रहा कि भैया ये जॉब नहीं अच्छी लगी चलो ये वाली ले लेता हूँ अब मैं, है ना। उनके लिए तो खेल ही हो गया, क्योंकि वो उस चीज़ में अपने आप को परफेक्ट कर चुके हैं। अब उनको कोई आगे टारगेट तो मिल नहीं रहा है कि आगे लाइफ में क्या करें। वो क्या करते हैं, एक गवर्नमेंट जॉब से दूसरे गवर्नमेंट, दूसरे से तीसरे में, और वहां पे भी क्या करते हैं वो टेक्निकल रेजिग्नेशन दे दे के जाते रहते हैं। उनकी पिछली जॉब भी काउंट होती रहती है, छुट्टियां भी काउंट होती रहती हैं, बस वो यही खेल खेलते रहते हैं। लेकिन इस खेल के चक्कर में क्या होता है आप समझिए, अगर सौ लोग भी ऐसा खेल खेलते हैं और वो पाँच सौ मतलब पाँच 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 जॉब्स को चेंज करते हैं, तो सीधा सीधा देखिए कि उन्होंने क्या किया, पाँच सौ लोगों के जीवन को दाव पे लगा दिया। ये पाँच सौ जॉब किसी और को मिल सकती थी। ये तो बड़े छोटे स्केल की मैं बात कर रहा हूँ, ये हजारों में हो रहा है सारा का सारा खेल, ठीक है, ये हजारों में हो रहा है, ये सौ में नहीं हो रहा है। तो ये क्या हो रहा है, और हम भी क्या है कि बहुत खुशी से एडमायर करते हैं, अरे भाई सलाम भाई सलाम, तुमने चार बार क्रैक किया, अरे तुमने तीन बार, सात बार वाला भी बैठा है, भाई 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 तेरे मैं चरण धोके पी लूँ, है ना। तो कितना एडमायर करते हैं लोग, जबकि ये कोई एडमायरेशन वाली चीज़ है नहीं है। ये नहीं सोचते कि भाई तेरी ही जॉब खा गया है वो, सात बार अगर उसने पेपर दे के क्लियर कर लिया है तो ऐसा लग रहा है कि सारे जीवन का यही उद्देश्य है कि बस यही पेपर क्लियर करते जाएँ करते जाएँ करते जाएँ, जॉब्स खाते जाएँ, जीवन में और कुछ करना ही नहीं है, जैसे हम आए ही एग्जाम क्लियर करने के लिए जैसे। तो उससे क्या हो रहा है, आप ही लोगों की जॉब्स जा रही हैं। मत करो ना ऐसे लोग को एडमायर, क्यों कर रहे हो, क्यों उनको ऐसे हाई फाई बना के दिखा रहे हो भैया। उनको तो बिल्कुल ही मैं कहता हूँ दूर से बात ही करना बंद कर दो ऐसे लोगों से तो भाई, और ना ही कोई मोटिवेशन लो, वो मोटिवेशन का सोर्स नहीं है, तुम्हारी असली डिमोटिवेशन ही वो है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी, ये कुछ कुछ फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से। और तीसरा फैक्टर क्या है कि जो है अब इतना कम परसेंटेज स्टूडेंट के लिए जा रहे हैं, पहले दस पंद्रह परसेंट ले लेते थे, अब दस पंद्रह परसेंट भी नहीं लिए जा रहे हैं, अब आठ साढ़े आठ पे गेम रुक रही है, यानी तो फिर कट ऑफ तो बढ़ेगी ना। और चौथा फैक्टर आता है नॉर्मलाइजेशन का, जब पेपर ही इतनी सारी शिफ्ट्स में हो रहा है, ऊपर से नॉर्मलाइजेशन कर दी जा रही है, ना सर ना पैर। और अभी देखिए जो मेंस है, मेंस होने वाला है, उसके अंदर नहीं पता भाई कि क्या करने वाले हैं ये लोग, क्योंकि आप देखिए कि इतने कम बच्चे हैं, सत्तर पचहत्तर हज़ार बच्चों को अगर ये एक दिन में मेंस नहीं ले सकते तो लानत ही है फिर तो एस एस सी के ऊपर और टी सी एस के ऊपर भी। सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है टी सी एस इस देश की, और वो बताओ पिचहत्तर बच्चों हज़ार बच्चों का एक दिन में पेपर नहीं ले सकती है यार, उसमें भी दो दो शिफ्टें करेंगे क्या ये लोग, वो भी नहीं समझ में आ रही है। वहाँ नॉर्मलाइजेशन होगी, फिर गंदगी मचेगी, कोई सेंस ही नहीं बैठता है, मतलब फिर बच्चों के करियर के साथ आप खेल रहे हैं दोबारा से। अब आप देखिए कि ये तो उनकी बात रही एट the end जिन्होंने अभी देना है मेंस। अभी एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो Fail हो गए ना भाई, सबसे बड़ी आप मिस्टेक क्या करते हैं कि आप अटेम्प्ट करना बंद कर देते हैं। बच्चे बोल रहे हैं कि भैया हम तो गवर्नमेंट जॉब छोड़ ही देते हैं, हम जाएंगे ही नहीं अब गवर्नमेंट जॉब में, तैयारी नहीं करेंगे। मत करो भाई, किसी ने फोर्स थोड़ी किया तुम्हें। लेकिन एक बात और ध्यान रखना, चार दिन तुम मार्केट में घूम लो, चार दिन के बाद तुम्हें हकीकत पता लगेगी, वापस से आके गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना शुरू करोगे। सबसे आसान काम तुम्हारे भाई ने सब करके देख लिया, मैंने एक एक चीज़ करके देख लिया, हमने हर चीज़ की है जीवन के अंदर, देखा हमने, तेल तक बेचा हमने, है ना। तो हमने तो देख लिया कि सब कुछ ही मुश्किल है भाई। सबसे आसान एक ही काम है, पढ़ाई करना और गवर्नमेंट जॉब लेना। सच बता रहा हूँ, यकीन नहीं आता तो चार दिन करके देखो ना, इसमें क्या फ़र्क है। अभी तो पढ़ा अपने पास टाइम, आगे के एग्जाम्स का वैसे भी नहीं पता है। खुद को दो दस पंद्रह दिन मार्केट को एक्सप्लोर करो, जाओ। अगर तुम्हें पकौड़े बेचना पसंद है तुम पकौड़े बेच के देख लो, तुम्हें कहीं प्राइवेट में जॉब करना पसंद है तुम प्राइवेट में जॉब करके देख लो, जरा जाओ तो सही, तब तो हकीकत पता लगेगी। तुम्हारा दिल ही नहीं मानेगा, अंडर एम्प्लॉयमेंट वाली फीलिंग आनी शुरू हो जाएगी कि इतना पढ़ लिख के मैं ये क्या घटिया काम कर रहा हूँ, क्या सेंस बैठ रही है इसके। तो वहां पे जाके आपका फिर से गोल घूम के आना आपको यहीं पड़ेगा, क्योंकि अब हम, हमारा देखिए सिस्टम ही ऐसा बना दिया गया कि हम कुछ और कर ही नहीं पाएंगे। हमें अब बाबूगिरी वाली ही जॉब पे चाहिए भैया, सिंपल सी बात है। अगर बाबूगिरी नहीं मिली तो अपना तो फिर करियर खराब ही है, सिंपल सी बात है। और बहुत लोग का होता भी है, हर कितने लोग सिलेक्ट हो जाएंगे, है ना, पूरे दस साल का अगर डेटा निकाल के देखा जाए तो कितने, एक लाख दो लाख हो जाएंगे, बाकी का तो खराब ही है ना फिर करियर। लेकिन आपको क्या करना है, आपको उन एक दो लाख के अंदर आना है और दस साल का टेन्योर में नहीं आना भाई, एक ही साल के टेन्योर में आना है। तो खुद के लेवल को प्लीज़ रेस कीजिए। अगर आज एक लाख भी जॉब निकाल दी जाए और आप अगर उस लेवल के हो ही नहीं कि उन एक लाख में भी आपका नाम आ सके, तो इसका मतलब है कि आपको कोई फ़ायदा नहीं है उस एक लाख की वैकेंसी का, आप फिर भी बाहर ही बैठने वाले हैं, तो आप तो बस मज़े के लिए फॉर्म भर रहे हैं फिर तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। यानी अपने आप को तैयार बर तैयार रखना चाहिए। महाभारत के युद्ध से पहले अगर अर्जुन ने अच्छे से तीर कमान चलाना ही नहीं सीखा होता तो वो क्या सेंस बैठती है वहाँ पे, युद्ध में गया ना गया एक ही बराबर है, पता ही है कि मरना है, फिर तो उसके बाद कोई सेंस ही नहीं बैठती है, है ना। और एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी कि जो लूज़र होते हैं ना वो हमेशा क्विट ही करते हैं, चाहे वो फेल हो चाहे वो ना हो फेल, वो हमेशा क्विट कर देगा लूज़र। लेकिन जो विनर होता है ना वो लास्ट मैन स्टैंडिंग होता है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे सब इधर उधर चले जाएं, उसके साथी चले जाएं इधर उधर से, अकेला रह जाए, तब भी वो खड़ा रहेगा, आखिरी आदमी खड़ा रहेगा युद्ध के मैदान में, अकेला पुर्जा पुर्जा कटवा लेगा लेकिन फिर भी खड़ा रहेगा और सबको पेलता रहेगा। तो यानी कि जो विनर है ना उसकी यही खासियत होती है कि वो आखिर तक फेल होने के बाद भी खेलता है पूरा और ज़्यादा खेलता है, और जब तब तक खेलता है तब तक लड़ता है जब तक कि वो सक्सेस ना हासिल कर पाए। ठीक है भाई, तो आपको भी वही चीज़ करनी है क्योंकि और कोई ऑप्शन आपके पास है ही नहीं है। मैं अपना ही एग्जांपल बता देता हूँ भाई। देखिए सबके साथ चैलेंजेस हैं। आपको क्या लगता है कि केवल आप ही के जीवन में है? हो सकता है कि आपके घर में कोई ना कोई बीमार हो, आपके मम्मी पापा को आपसे बहुत एक्सपेक्टेशन हो, घर में बहनें हो जिनकी शादी के लिए सारी की सारी जिम्मेदारी आप ही के ऊपर हो, है ना, माँ बाप से काम नहीं हो रहा, वो बूढ़े हो चुके हैं, अब आप ही के ऊपर है सारी के सारा दारोमदार। तो ये बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हैं, सिर्फ आपने फेस नहीं की या आप ही फेस नहीं कर रहे हैं, हमने भी की, सेम ही चीज़ है। पर उसके लिए भैया जी जान लगाना पड़ता है। क्या आप सच में जी जान लगा भी रहे हो? ये नहीं होता कि छः घंटे पढ़ लिया, सात घंटे पढ़ लिया और हो गया काम। भाई एकदम कुत्ते की तरह पीछे लगना पड़ता है, ऐसा हालात है आज की डेट में। कहीं तुम्हें लग रहा हो कि नहीं ऐसे ही हो जाएगा भैया सब कुछ, ऐसा कुछ नहीं होता है। हमने भी बहुत पागलों की तरह काम किया तब जाके हमारे को आज सक्सेस मिली है। पिछले सात साल से हम लगे हुए हैं कोचिंग की इंडस्ट्री में, तब जाके आज हम स्टैंड हो पा रहे हैं। तो यही चीज़ है। और मैं अपना भी बताऊँ ना, जब हमने सिलेक्शन लिया भाई तो हमारे तो बिल्कुल ही हालात ख़राब थे। मैं बता रहा हूँ कि मेरी जो जॉब लगी थी कॉलेज में, सबसे बढ़िया क्वालिटी की जॉब लगी है ना, दस लाख का पैकेज लग गया। उस टाइम की बात कर रहा हूँ मैं, तो आठ दस साल पहले की बात कर रहा हूँ, आज की बात नहीं कर रहा हूँ। तो जॉब पे गए भाई, वहाँ पे और ही दिक्कत हो गई। अब क्या बताएं आपको, है ना, कि ये जो बैकबोन होती है हमारी, तो बैकबोन ही काम करना बंद कर गई, ऐसे हालात आ गए। मैं तो बेड पे पड़ा था भाई, दस महीने ग्यारह महीने तक मैं बेड पे पड़ा रहा, ऐसे हालात। अब मेरे को खुद ही नहीं पता कि मेरे को जीवन में करना क्या है। अब बताइए आप कि जॉब आदमी बिल्कुल बेड पे चला गया है ना, उसको पता ही नहीं है कि जीवन में करना क्या है, और करना भी है तो क्यों करना है भाई, तुम तो बेड पे पसरे हुए हो, अब उठ ही नहीं पा रहे हो तो क्या कर लोगे। फिर भी मैंने सोचा कि चलो कुछ तो करते हैं, उठा के बस ऐसे भाई से मंगवा ली किताब कि भैया एक किताब ला देना, और खुद ही किसी की कोचिंग कोचिंग कुछ नहीं ले रहे हैं भाई, बैठ के अपने पेट पे रख के किताब को, इतनी मोटी किरण की किताब आती थी है ना, उसको पिटा पेट पे रख के और यूं उसी किताब के ऊपर ही क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। मैं दिखा भी दूंगा, पढ़ी होगी मेरे पास, है ना, तो एक दिन मैं दिखाऊंगा आपको अपनी चीज़ें भी। तो उसी किताब के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, है ना, कुछ मेंटल हो रहे हैं, कुछ उस पर हो रहे हैं, जो दिमाग कह रहा है, जिस तरीके से कह रहा है। लगभग पूरी किताब लगाई है ना मैंने दस महीने के अंदर, ऐसी लेटे लेटे ऐसी लेटे लेटे पढ़ाई हो रही है भाई। तो वो किस लिए हो रही थी? मेरे को था कि शायद मैं भी अगर मैं कल को ठीक हो जाऊं तो फिर मेरे को रिग्रेट होगा कि भाई मैंने तो सारा टाइम खराब कर दिया, तो लेटे लेटे और कोई काम हो भी नहीं सकता है, तो यही काम कर लेते हैं, पढ़ ही लेते हैं। ऊपर से इतने में पता लगता है कि भैया मम्मी जो है उनको कैंसर है, वो एक अलग परेशानी खड़ी होगी। मैं खड़ा नहीं हो सकता हूँ बेड से, लेकिन फिर भी ज़बरदस्ती खड़ा होना पड़ रहा है, जैसे तैसे करके एक बेल्ट मंगवाई पूरी कस के। अब वो बेल्ट अगर लगा ली तो आप कुछ खा नहीं सकते, कुछ पी नहीं सकते, इतना ज़्यादा आप जकड़ जाओगे, तब जाके खड़े होके है ना उनका इलाज करवाने जा रहे हैं। ऐसा घर में मातम का माहौल चल रहा है कि भैया ये क्या हो गया। तो ये बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं ना। उधर पापा का ऑपरेशन चल रहा है, ऐसा भी हाल आ गए, मतलब समझ ही नहीं आ रहा था भाई कि चल क्या रहा है ये। ऐसा लग रहा था कि पूरा काल चक्र घूम रहा है हमारे ऊपर तो, लेकिन फिर भी काम कर रहे थे तो कर रहे थे, है ना, और उसका फिर आखिर में जाके फल भी मिला, सिलेक्शन भी लिया। तो वो ऐसे ही होता है। और एक हालात ऐसे भी आए कि जब पता नहीं था कि सिलेक्शन, अब पेपर तो दे दिया, उसका रिजल्ट ही आ रहा है, कितने सालों के बाद आ रहा है, दो साल तीन साल के बाद, पहले तो ऐसे ही होता था, है ना, तो रिजल्ट ही नहीं पता कि कब आना है कब नहीं आना। बताओ, हम तो तेल बेचने के लिए निकल पड़े, है ना, मेरी खुद की पीठ में दर्द होता था, मम्मी तेल बनाया करती थी, वही वाला तेल बोतलों में डाल डाल के अपना बेचना शुरू कर दिया। ऐसे हालात भी आ गए। वो बॉटल्स भी आज की डेट में मैंने रखी हुई है घर में, मैं आपको दिखाऊंगा एक दिन, वही कह रहा हूँ, तो आपको खुद मोटिवेशन फील होगा कि यार झूठ नहीं बोल रहा ये बंदा, सच जो इसने किया है ना वही बता रहा है, है ना। तो ऐसी ऐसी चीज़ें करने के बाद आज जाके हम सक्सेसफुल हुए हैं। एक समय लगा है, पर पागलों की तरह मेहनत की है, ये भी मैं बता रहा हूँ। ऐसा नहीं, इतना आसान नहीं होता चीज़ें करना। पागल की तरह जब आप लगते हो ना किसी काम में, हाँ कि अगर ये खड्डा खोदना तो पागल की तरह खोदूंगा जब तक कि मैं नीचे से पानी ना निकाल लूँ, है ना, कुआं ना बन जाए जब तक। फिर जब पागलपन आएगा ना, जब अंदर जुनूनियत आएगी, पागलपन आएगा, तभी बात बनेगी। आप लोग में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके अंदर पागलपन और जुनूनियत की कमी है। देखिए बाकी के फैक्टर हैं एक्सटर्नल, उनका आप कुछ नहीं कर सकते, इंटरनल को ठीक कर सकते हो। और आज की डेट में जो पागल बनेगा ना, जो पागलपन जिसके माथे पे सवार हो जाएगा कि हाँ मेरे को सिलेक्शन लेना है, वही कुछ अच्छा कर पाएगा। अब जो बिगिनर्स हैं उनको मैं बता दूं कि भाई आप क्या कीजिएगा, आगे पता नहीं है कि क्या होने वाला है, सी ई टी होने वाला है नहीं होने वाला है, जैसा भी रहेगा we really don't know. लेकिन अगर आता भी है सी ई टी तो भी क्या कीजिए, यहाँ पे मैंने ना सी जी एल दो हज़ार चौबीस की पूरी की पूरी छः महीने का प्लान बता रखा है इस वीडियो में, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये ज़रूर अच्छे से देखिए। यहाँ पे आपको चीज़ें बेहतरीन तरीके से समझ में आएंगी कि अब आपको करना क्या आगे।
ठीक है। क्योंकि क्या है, अगर नहीं भी आता है सी ई टी तो फिर तो ये है ये, जैसा मेरे को मैंने अपना एग्जांपल बताया कि भाई मैं बेड पे पड़ा हुआ हूँ, मुझे नहीं पता है कि मैं ठीक होऊंगा कल को कि नहीं होऊंगा, लेकिन फिर भी मैंने तैयारी की ना कि let's see कि क्यों अपना टाइम खराब करना, मैंने मैंने उसको यूटिलाइज किया टाइम को। अब ये आपके ऊपर है कि आप उसको यूटिलाइज करना चाह रहे हैं या फिर एक दूसरे को कोस के अपनी फ्रस्ट्रेशन इधर उधर निकाल के, है ना, अपना माथे मार मार के आप ये सब करके अपना टाइम वेस्ट करना चाह रहे हैं। दे दनादन कमेंट सेक्शन में लगे हुए पागलों की तरह कमेंट करने, तुम्हें क्या लगता कौन देखता भाई, वर्चुअल है सब कुछ, किसको कमेंट कर रहे हो, किसी को कुछ नहीं पड़ी तुम्हारे कमेंटों की, तुम फालतू के कमेंट कर लो, कहीं फ्रस्ट्रेशन निकाल लो, किसी को कोई मतलब नहीं है, है ना। कोई भी व्यक्ति किसी का कमेंट नहीं देखता है, जो सक्सेसफुल लोग हैं ना वो तो देखते ही नहीं है, बहुत ही कम देखते हैं भाई। पता नहीं, मतलब मेरे को तो पता लगा कि किसी टीचर के ऊपर लोग टारगेट कर रहे हैं, क्या भाई हमारी बात नहीं कर रहा, किसी और टीचर की बात कर रहा हूँ, तो क्या तुम टारगेट करोगे किसी को? अपनी फ्रस्ट्रेशन मत निकालो किसी के ऊपर, बल्कि किसी भी टीचर को टारगेट मत कीजिए कि इसने ये कर दिया वो कर दिया। आप सभी के साथ जो वो कोई पढ़ा रहा है आपको अच्छा लग रहा है आप उनसे पढ़िए, नहीं पढ़ रहा तो नहीं पढ़ना तो नहीं पढ़ना, खुद पढ़ लो भाई, है ना, हमने भी तो किया खुद, खुद कर लो, किसी ने रोका थोड़ी है। जो सक्, आपकी सक्सेस किसी टीचर की मोहताज नहीं है, सिंपल सी बात है, और ना ही किसी किताब की मोहताज है, वो आपके हाथ में है। आपकी सक्सेस आपको मिलनी है तो मिल के रहेगी, पर आपका पागलपन आपकी जुनूनियत के हाथ में है वो, ठीक है भाई। तो ये आपके लिए गाइडेंस है, ये ज़रूर देखिएगा, अपना समय ख़राब मत कीजिएगा। सी ई टी आएगा तब भी ये हेल्पफुल रहेगी, नहीं आएगा तो भी ये हेल्पफुल रहेगी, ये याद रखना मेरी बात को। इसके अलावा अगर किसी ने अभी तक पढ़ाई शुरू नहीं की है या बिगिनर है तो वो ये वाला हमारा बैच ले सकता है, प्री प्लस मेंस वाला। Gv कक्षा ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, और अगर कोई बच्चा मेंस वाला है तो वो ये वाला बैच ले सकता है। अभी बहुत बड़ा ऑफर इस पर हमने अनाउंस कर रखा है, डबल डबल Validity मिल रही है, यहाँ तीन मंथ की एक्स्ट्रा या छः मंथ की एक्स्ट्रा। तो ये बस दो तीन दिन का रह गया इसका, उसके बाद इसको बंद ही कर देंगे ये पूरे के पूरे ऑफर को, और ये वापस से थाउजेंड रुपीज़ का हो जाएगा। तो आप लेना चाहें तो इसको ले सकते हैं, ठीक है भाई। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी उस वाली वीडियो का जो अभी दिखाई थी और बाकी जितनी भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ पे आप सब्सक्राइब करके रखिए, वहाँ पे जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं डालता रहता हूँ। Okay guys, bye bye, take care, see you, love you all.